नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है दोस्तों Nux Moschata. Nux Moschata के बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, यह हमारे शरीर में कहां कहां असर करती है, किन किन बीमारियों में आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं, हमारे शरीर में क्या साइन एंड सिम्टम देखने को मिलेंगे तो आपको इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए। दोस्तों, किन किन मेडिसिनों के साथ इसकी तुलना की जाती है, कब तक रेगुलरली इस मेडिसिन का आप यूज कर सकते हैं, किस पोटेंसी के फॉर्म में आपको इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए और एक विशेष बात कि किस किस मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। दोस्तों, नक्स वोमिका अलग मेडिसिन है और Nux Moschata अलग मेडिसिन है। दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊंगा। और प्राय प्राय बहुत ही कम पेशेंटों को यह पता है, बहुत ही कम लोगों को यह पता है कि Nux Moschata मेडिसिन का यूज किन किन बीमारियों में किया जाता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, तो वीडियो को अंत तक देखिए, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझिए और मेडिसिन का यूज करके अपनी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बात करेंगे Nux Moschata मेडिसिन के बारे में। दोस्तों, Nux Moschata अलग मेडिसिन है और नक्स वोमिका अलग मेडिसिन है। यहाँ हम Nux Moschata मेडिसिन के बारे में आपको जानकारी दे रहे हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि Nux Moschata का स्फीयर ऑफ एक्शन कहाँ होता है, कि यह हमारे शरीर में कहाँ कहाँ असर करती है। दोस्तों, यह हमारे नर्वस सिस्टम में बहुत ही अच्छा काम करती है। ब्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। हमारे यहाँ म्यूकस मेम्ब्रेन में बहुत ही अच्छा काम करती है। यह हमारे रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट सिम्टम में बहुत ही अच्छा काम करती है। स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। पेट से जुड़ी संबंधित बीमारियों को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। यह इसके आप स्फीयर ऑफ एक्शन है। अब आप, हम आपको जानकारी दे रहे हैं कि हमारे शरीर में क्या लक्षण देखने को मिलेंगे तो आपको इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए। साथ ही साथ जानकारी देंगे किस पोटेंसी में आपको यूज करना है, कब तक रेगुलरली यूज करना है, फिर हम आपको जानकारी देंगे साथ ही साथ इसके कंपेरिजन के बारे में कि किस किस मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। विशेष जानकारी सबसे ज्यादा यह होती है। तो चलिए अब लक्षण को जानते हैं। पहले नंबर पे आता है दोस्तों, यह हमारे म्यूकस मेम्ब्रेन में बहुत ही अच्छा काम करती है। हम आपको यह जानकारी दे रहे हैं कि आपके शरीर में किसी भी तरह की कोई भी बीमारी है और यह लक्षण प्रेजेंट है तो आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले नंबर पे आता है दोस्तों म्यूकस मेम्ब्रेन में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। जब पेशेंट्स की माउथ जो है बहुत ही ज़्यादा सूखा होता है, सलाइवा बिल्कुल भी मुंह में नहीं आता है और प्यास पेशेंट्स की बिल्कुल भी नहीं रहती, पेशेंट्स में प्यास बिल्कुल भी नहीं रहती, यह लक्षण हमें पेशेंट में देखने को मिलता है, तो उसमें तीन मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। पहले नंबर पे आती है पल्सेटिला, दूसरे नंबर पे आती है एलियम सीपा और तीसरे नंबर पे आती है दोस्तों नक्स मोस्चेटा। इन तीन मेडिसिन के साथ तुलना की जाती है, जिसमें पेशेंट्स की प्यास बिल्कुल भी नहीं रहती, प्यास बिल्कुल भी नहीं लगती। कुछ केसेस में हमने देखा है कि मुंह बिल्कुल भी सूखा रहता है, जीभ भी बिल्कुल भी सूखी रहती है, पेशेंट्स को प्यास बिल्कुल भी नहीं लगती। साथ ही साथ कॉन्स्टिपेशंस की पेशेंट को प्रॉब्लम होती है, कब्ज की प्रॉब्लम होती है, पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा पानी पीने की सलाह दी, दी जाती है, पर पेशेंट्स को पानी पीने की इच्छा बिल्कुल भी नहीं रहती, मुंह बहुत ही ज़्यादा सूखा रहता है, तो उसमें यह बहुत ही अच्छा काम करती है। थर्टी पोटेंसी में यूज़ की जाती है, चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में। पेशेंट्स के यदि कोई भी प्रॉब्लम्स है तो वह धीरे धीरे करके ठीक हो जाती है, बहुत ही अच्छा काम करती है। यह इसका बेलमार्क की नोट सिम्टम है जो मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। दूसरी यदि हम बात करें तो यह गले के इन्फेक्शन में बहुत ही अच्छा काम करती है। गले में ड्राई, गला जो है पेशेंट्स का पूरा ड्राई रहता है, प्यास बिल्कुल भी नहीं रहती, सलाइवा बिल्कुल मुंह में नहीं आता, जीभ है पूरी तरह से सूख जाती है, गले में कुछ भी खाते हैं तो हल्का हल्का दर्द बना रहता है, जरा से भी कुछ मौसम चेंजेस हो जाता है तो गले में इन्फेक्शन हो जाता है, तो उस केस में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। उस केस को ठीक करने के लिए थर्टी पोटेंसी में यूज़ किया जाता है, बहुत ही अच्छा काम करती है। दिन में तीन बार रेगुलर कम से कम पच्चीस दिन तक इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है, बहुत ही अच्छा काम करती है। यह हमारे ब्रेन सिस्टम में बहुत ही अच्छा काम करती है, नर्वस सिस्टम में बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों को भी हिस्ट्रिया की प्रॉब्लम्स हो जाती है तो उसमें यह बहुत ही अच्छा काम करती है। अचानक से चक्कर आ जाता है तो उसमें यह बहुत ही अच्छा काम करती है। तीन मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। पहले नंबर पे आती है दोस्तों इग्नेशिया। इग्नेशिया बहुत ही अच्छा काम करती है। जहाँ जहाँ भी यदि हिस्ट्रिया का नाम आता है तो पेशेंट्स को इग्नेशिया मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है, पर इस तरह के लक्षण हमें पेशेंट्स में देखने को मिलते हैं तब हमें Nux Moschata मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। बहुत ही अच्छा काम करती है। दूसरे नंबर पे आती है दोस्तों ओपियम और तीसरे नंबर पे आती है नक्स भूमिका। यह जो मेडिसिन है हिस्टीरिया के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। पेशेंट्स की लक्षण के अनुसार मेडिसिन को आप तुलना करके मेडिसिन दे सकते हैं। यह बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि इस तरह के लक्षण आपको देखने को मिल रहा है, और भी लक्षण मैं आपको बताते चलूंगा, यदि इस तरह के लक्षण पेशेंट में प्रेजेंट है तो आप हिस्टीरिया में इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। Nux Moschata बहुत ही अच्छा काम करती है। थर्टी पोटेंसी में यूज की जाती है, चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को कंटिन्यू कम से कम दो महीने तक हिस्टीरिया के पेशेंट्स को यह मेडिसिन देनी चाहिए। पेशेंट्स की कंडीशन के अनुसार मेडिसिन का डोज बढ़ाया जाता है और पेशेंट्स को कंडीशन के अनुसार पेशेंट का जो डोज होता है वह रिपीटेशन किया जाता है। इस बात का हमें विशेष ध्यान रखा जाता है जब भी हिस्टीरिया का treatment किया जाता है।
नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों, यह पेशेंट्स में भुलक्कड़पन में याददाश्त में बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों को भी याददाश्त बहुत ही ज़्यादा कम होती है, जरा सी बात में वह भूल जाते हैं, रात में जो भी वर्क किया है सुबह वह भूल जाते हैं, तो उन्हें याद बिल्कुल भी नहीं रहता, तो Nux Moschata उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। ब्रेन से रिलेटेड संबंधी प्रॉब्लम्स होती है तो उसमें यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है, नर्वसनेस में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि इस तरह के लक्षण आपको देखने को मिल रहे हैं तो आप इस मेडिसिन का यूज 200 पोटेंसी में करिएगा। रेगुलर कम से कम 25 दिन तक यूज करिएगा। इसके बाद मेडिसिन का रिपीटेशन नहीं करना है। काली फॉस के साथ इसकी तुलना की जाती है। यदि लक्षण आपको देखने को मिल रहे हैं तो काली फॉस मेडिसिन साथ में आप यूज कर सकते हैं। 30 पोटेंसी में आपको यूज करनी है। इसके बाद आता है दोस्तों पेशेंट्स का लड़खड़ाकर चलना। आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स हैं जो लड़खड़ाकर चलते हैं, बिल्कुल भी प्रॉपर तरीका से नहीं चल पाते, तो तीन मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। लड़खड़ाकर चलने में तीन मेडिसिन के साथ इसका कंपैरिजन किया जाता है। पहले नंबर पे आता है दोस्तों जेल्सीमियम, जहां भी लड़खड़ाकर चलना जेल्सीमियम का यूज किया जाता है। दूसरे नंबर पे आता है कॉस्टिकम के साथ इसकी तुलना की जाती है और तीसरे नंबर पे आती है Nux Moschata. Nux Moschata patients को तब दी जाती है जब पेशेंट्स की याददाश्त कमजोर हो जाती है, जब पेशेंट्स की Dry Mouth होती है, प्यास बिल्कुल भी नहीं लगती, तब पेशेंट लड़खड़ाकर चलता है, तब Nux Moschata मेडिसिन दी जाती है, साथ ही साथ भुलक्कड़पन होता है। इस तीन मेडिसिन के साथ कंपैरिजन यदि करके पेशेंट्स को मेडिसिन देते हैं तो पेशेंट्स की कंप्लेंट पूरी तरह से ठीक हो जाती है। यदि आप पेशेंट्स के लक्षण, मेडिसिन के लक्षण यदि मैच करके, मेंटल सिम्टम मैच करके यदि मेडिसिन देते हैं तो पेशेंट्स की कंप्लेंट पूरी तरह से ठीक हो जाएगी, अन्यथा पेशेंट्स की कंप्लेंट बिल्कुल भी ठीक नहीं होगी। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। यह बहुत ही अच्छा काम करती है। नेक्स्ट लक्षण आता है, इसका जो पेशेंट्स होता है बहुत ही ज्यादा ओवर सेंसिटिव होता है, लाइट के लिए बहुत ही ज़्यादा ओवर सेंसिटिव होता है, म्यूजिक के प्रति बहुत ही ज़्यादा ओवर सेंसिटिव होता है, किसी भी चीज़ के प्रति बहुत ही ज़्यादा ओवर सेंसिटिव होता है, तब Nux Moschata मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। जब पेशेंट बहुत ही ज़्यादा ओवर सेंसिटिव होता है किसी भी चीज़ के प्रति तो उसे चक्कर आ जाता है, उसे मूर्छित हो जाता है, हिस्टीरिया के लक्षण उसमें आ जाते हैं, तो उसमें यह बहुत ही अच्छा काम करती है। जब पेशेंट्स कभी हंसता है कभी रोता है, चेंजेबिलिटीज पेशेंट्स में हमें देखने को मिलती है, उसके बिहेवियर में चेंजेबिलिटीज हमें देखने को मिलती है, तो उसमें यहाँ Nux Moschata मेडिसिन का यूज किया जाता है। चाहे बच्चे हो, चाहे बड़े हो, चाहे बुजुर्ग हो, इस तरह के लक्षण आपको देखने को मिल रहे हैं तो Nux Moschata उसमें यूज की जाती है। उस केस में थर्टी पोटेंसी में यूज की जाती है, चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में, कंटिन्यू कम से कम पच्चीस दिन तक इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। पेशेंट की जो प्रॉब्लम है धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाती है। जब भी आप हिस्टीरिया मेडिसिन का treatment कर रहे हैं तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही यूज करें ताकि रिजल्ट्स काफी अच्छे आपको देखने को मिले। इस लक्षण आता है, यहाँ हमारे आंखों में बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों की भी आंखें बहुत ज्यादा ड्राई होती है, आंखों में जलन होती है, आंखों में ईचिंग होती है, आंखों में खुजान होती है और आंखें जो है पूरी तरह से सूखी रहती है, तो उसमें यह बहुत ही अच्छा काम करती है। थर्टी पोटेंसी में यूज की जाती है, चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में, क्योंकि यह लक्षण और अनदर मेडिसिन में आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा।
आंखें पूरी सूखी रहेगी, आंखें ड्राई रहेगी, तो उसमें only for Nux moschata medicine का यूज किया जाता है। गला सूख जाता है, Nux Moschata का यूज किया जाता है। जी पूरी तरह से सूखी रहती है, तालू से चिपक जाती है, गला सूखा रहता है, पानी की प्यास बिल्कुल भी नहीं रहती, तो इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। अनदर मेडिसिन में यहाँ लक्षण आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा, इस बात का विशेष ध्यान रखें। तब आपको Nux Moschata मेडिसिन यूज करनी चाहिए। नेक्स्ट लक्षण आता है, यहाँ हमारे गैस जीआईटी ट्रैक्ट सिस्टम में बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन पेशेंटों को भी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, कब्ज की प्रॉब्लम है, पेट प्रॉपर तरीके से साफ नहीं होता, इस तरह के लक्षण देखने को मिल रहे हैं, तो थर्टी पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। गैस में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जब पेशेंट्स पानी नहीं पीता, बहुत ही ज़्यादा कम पानी पीता है और पेशेंट्स को गैस एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है, अपच की प्रॉब्लम हो जाती है, पेट प्रॉपर तरीके से साफ नहीं होता, खट्टी डकारें आती है, तो Nux Moschata मेडिसिन का यूज किया जाता है। थर्टी पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है रेगुलर पच्चीस दिन तक। साथ ही साथ यहाँ डायरिया के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। गर्मियों जब पेशेंट्स को डायरिया की प्रॉब्लम हो जाती है, स्पेशली कोल्ड ड्रिंक पी लेता है, खट्टी चीजें खा लेता है, स्पाइसी फूड खा लेता है, तब पेशेंट्स को डायरिया की प्रॉब्लम हो जाती है, तब इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। पेशेंट्स को डायरिया कंटिन्यू बना रहता है तो Nux Moschata मेडिसिन का यूज किया जाता है। थर्टी पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है, चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में। कंटिन्यू कम से कम इस मेडिसिन का यूज एक महीने तक किया जाता है। पेशेंट की जो प्रॉब्लम होती है धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाती है। दोस्तों इस तरह से मेडिसिन आपको यूज करना है। पोटेंसी के फॉर्म में मैंने आपको बताते चला है। रेयर कंडीशन में 200 पोटेंसी का यूज किया जाता है, बाकी 30 पोटेंसी में सारी जो डिसीजें होती है, जो प्रॉब्लम्स मैंने बताई है, वह क्योर हो जाती है। फिर भी एक बार मैं रिपीटेशन आपको कर देता हूँ। थर्टी पोटेंसी में तीन बार मेडिसिन का यूज किया जाता है, टू पोटेंसी में दिन में एक बार यूज किया जाता है, वन एम पोटेंसी में रेयर कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। वीकली सप्ताह में एक बार इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए। जब भी आप हिस्ट्री का treatment कर रहे हैं तो डॉक्टर के निरीक्षण में आपको इस मेडिसिन का यूज करना है, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। यदि आपको लॉन्ग टर्म किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम्स है, यदि आप ऑनलाइन कंसल्ट करना चाहते हैं या हिस्ट्री की आपको प्रॉब्लम है, ऑनलाइन कंसल्ट करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई, स्क्रीन में मैं अपना Whatsaap नंबर दे देता हूँ, आप हमसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक जरूर लाइक करें। यदि आपको किसी भी तरह का कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। यदि आप किसी भी लंबी बीमारी से सफर कर रहे हैं, यदि आप लाइव क्लिनिक हमारी ज्वाइन करके किसी भी कमेंट का जवाब आप हमसे पूछ सकते हैं या ऑनलाइन आप कंसल्ट भी कर सकते हैं। फ्री treatment आप ले सकते हैं। रात्रि नौ बजे मैं लाइव आता हूँ। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।